I P L दो हज़ार बाईस का इंतज़ार इस समय सभी फैंस कर रहे हैं। जब से दो टीमें आईपीएल से जुड़ने जा रही हैं, तभी से इस लीग को लेकर लोगों में एक अलग सा लगाव देखने को मिल रहा है। इन सभी के अलावा इस बार मेगा ऑक्शन भी है, तो जब बड़े-बड़े खिलाड़ी ऑक्शन पूल में जाएंगे तो ये देखना दिलचस्प रहेगा कि कौन सी टीम किसके लिए जाती है, यानी रिकॉर्ड तोड़ बोली लगाती है। हालांकि एक बात इस समय देश को डरा रही है, साथ ही आईपीएल दो हज़ार बाईस के लिए भी खतरा पैदा खतरा पैदा कर सकती है, और वो है कोरोना का नया वेरिएंट ओमिक्रॉन। दरअसल ओमिक्रॉन इस समय देश के ग्यारह राज्यों में फैल चुका है। सतासी के करीब इसके अभी तक केस आ चुके हैं। ऐसे में अगर ये वायरस फैलता रहता है तो आईपीएल दो हज़ार बाईस के लिए समस्या खड़ी हो सकती है। सरकार की तरफ से भी बताया गया है कि आने वाले एक से दो महीने बेहद संवेदनशील हैं। हो सकता है ये नया वेरिएंट अपना खतरनाक रूप दिखा दे। अगर ऐसा हुआ तो आईपीएल या तो बिना दर्शकों के होगा या फिर इसे फिर से इंडिया के बाहर कराना पड़ सकता है। अब बिना दर्शकों के और भारत के बाहर अगर आईपीएल हुआ तो उसमें वो मज़े नहीं हैं जो हमारे देश में आईपीएल देखने में आते हैं। दो हज़ार इक्कीस के आईपीएल मैचों को आप देख ही सकते हैं। और जब फर्स्ट हाफ भारत में बिना दर्शकों के आईपीएल हुआ था और वहीं दूसरा हाफ भारत से आईपीएल को बाहर जाना पड़ा था। क्रिकेट की सबसे पॉपुलर लीग बेरंग लग रही थी। पैच क्रिकेट की सबसे बड़ी पॉपुलर लीग बेरंग लग रही थी। खिलाड़ियों के साथ इसके फैंस भी इसकी जान है, इसलिए बिना फैंस के आईपीएल होना बोरिंग सा लगता है। बात अगर bcci की करें तो बोर्ड की तरफ से भी साफ किया जा चुका है कि अगर ज़रूरत पड़ी तो प्लान को चेंज भी किया जा सकता है। ऐसे में हम सभी आईपीएल फैंस भगवान से यही दुआ करेंगे कि कोरोना का ये नया वेरिएंट ज़्यादा खतरनाक ना रहे और दो साल से जिस लीग का हम इंतज़ार कर रहे हैं उसका इंतज़ार ख़त्म हो सके। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। साथ ही हमारे चैनल N N Sports को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए।